सफाई हम करेंगे नादा जी बीमार हो गए लेकिन फिर कुछ दिन दवा खाने के बाद ठीक हुए एक दिन की बात है कुछ अब आप और फो यह मख्यान जैन से बैठनी देते हैं ना सोने देते हैं यह मारा उडगई बदमाश दादा जादा जादा से अजा जादा जादी दादा जी आप क्या कर रहे हैं अरे देख नीरा मक्खिया मार रहा हूँ लगता है ये मुझे फिर बीमार करतेंगी और मुझे दस्त लग जाएंगे बुखार हो जाएगा कहां से आ जाती है इतनी सारी मक्खियां कूड़े के धेर से और कहां से दादा जी ये तो है लोग नहीं करते फिर मक्खी और मच्छर पैदा हो ही जाते हैं और बीमारी फैलाते हैं और क्या मलेरिया हैजा इत्यादी बीमारिया भी तो मक्खी और मच्छरों से फैलती है ना पता नहीं यह लोग महले की सारी गंदगी साफ क्यों नहीं करते पर दादा जी कैसे करें दादा जी हुँ मेरे मन में बात आई है क्या हम लोग पूरे महले के सफाई करेंगे पूरे महले की सफाई और हम वो कैसे माना बिल्कुल टीक कह रही है दीपू अगर तुम Лोग सफाई शुरू करोगे तो सारे महले वाले जरूर तुमारा साथ देंगे दी दादा जी फिर हो जाएगा तुम्हारा महला बिल्कुल साफ सच दादा जी फिर शुरू करें सफाई चलो चलो दादा जी तुम लोग चलो मैं हाँ घर की सफाई करता हूँ जी दादा जी दीपु और माला निकल पड़े सफाई करने उन्हें देख पूरे महले वाले भी सफाई करने लग गए कोई खूडा उठा रहा था तो कोई नाला साफ कर रहा था चलो करें हम गंधि की साफ पूरा महला हो जाए साफ मक्षी मच्छर भागे दूर करें सपाई हम भरपूर चाचा चाची भाई बहनो आओ हाथ बटाओ, हाथ बटाओ मिलकर काम करेंगे मिलकर काम करें हम आज एक भी कूडे की धेरी नहीं बची नाले का गंदा पानी भी साख कर दिया गया और जगा जगा पर दवाई छिड़क दी गई सारा महला हो गया साफ जब कूडा नहीं बचा, नाले में गंदा पानी नहीं बचा तो वहाँ पल्ले वाले मक्खी और मच्छों को बड़ी परेशानी होने लगी भिन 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 अरे मच्छ भया कहा गय हमारे कूडे की धेरी आपकहा बैठैम अच्छ भाईया चलो यहां से हाँ हाँ चलो हाँ हाई बेहन यहां भी साफ पहले तो यहां बहुत सी कूड़े की धेरिया थी कैसी अच्छी अच्छी थी कोई भी नहीं बची कितनी बरिया कूड़े की धेरिया दद कर खाते पीते थे हम सब बर्बाद हो गया देखो देखो वो शेतान बच्चे कुड़ा हटा रहे हैं अरे यह तो लग रहा है कि कहीं गंद की रहने नहीं देंगे देखो ना कैसे सब मिलकर काम कर रहे हैं चलो चलो यहां से फॉरण भाग चलते हैं वरना वरना हम भूख के माल जाएंगे और इस तरह से मलेरिया और हैजा जैसी बीमारी फैलाने वाले मक्खी और मच्छर भी फाग गये और महला साफ हो गया सारे महले वाले खुशी और चैन से रहने लगे साफ महला हो गयाब साफ महला हो गयाब मक्खी मच्छर भागे सब फैलेगी लाब वीमारी ठीक रहेगी सिहत हमारी ठीक रहेगी सिहत हमारी रखेंगे हम इसको साफ रोज करेंगे इसको साफ साफ महला हो गयाब एक भी कूडे की धेरी नहीं बची सारा महला हो गया साफ एक दिन की बात है दादा जी दादा जी दादा जी उठिये ना दादा जी उठिये ना दादा जी क्या बात है बई इतनी गहरी नीम से जगा दिया दादा जी एक खुशकबरी है क्या जन्दी बताओ दादा जी हमारे महले को साफ महले का पुरुसकार मिला है स्वास्ते विभाग की तरफ से अरे वह यह तो बहुत ही खुशी की बात है तुमने तो कमाली कर दिया है देखा मिल जुलकर महले की सफाई करने का फाइदा जी हरा जी इनाम भी मिल गया सफाई हम करेंगे जब मा बीमार पड़ी बस एक मिनट बिल्लू की गलती अपना अपना काम चिडिया सफाई हम करेंगे आप सुन रहे थे ये कारिक्रम विशे संयोजन डॉक्टर अम्रेंद्र बहरा आलेक रेनु चोहान विजय शर्मा सुधा भटनागर और दीपा अग्रवाल कलाकार गीता वर्मा दिनेश वर्मा राजेश आहुजा सतीश महाजन अशोक मलकानी के एस पवार नीरु अग्रवाल बनवारी जोल मंजु मैनी र मालती कोशिक अनन्या आशीश बक्षी भारत एरी समीर ठुकराल पूर्वा अजीत कोशल गौरी और पायल संगीतकार राकेश पंडित गायन स्वर अनन्या निहा शर्मा और अजीत हुरो नर्मान सहयोग दावुद्याल चत्रुवेदी वंदना अरिमर्दन अब्दुल खल सिम्रन कुमार और सर्वन सिंग, धन्यांकन सतीश लाडे, दीपक पांडे और भूशन गजभीये तथा नर्मान इवं प्रसुती प्रभुदयाल खटर और अजीत हुरो यह कारिक्रम राष्ट्री शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत के केंद्री शैक्षिक प्राध्योकी की संस्थान द्वरा नर्मित और प्रस्तुत किये गए